जी हाँ दोस्तों, आज मैं आपके लिए लेके आया हूँ ऐसा Business Idea जो आप घर से या जहाँ से भी आप काम कर रहे हैं वहाँ से शुरू कर सकते हैं। अगर आप कोई छोटा मोटा काम कर रहे हैं उसके साथ शुरू कर सकते हैं, और अगर आप कहीं गांव में या कहीं पे रहते हैं जहाँ पे आपको लगता है कि मुझे कोई BUSINESS करने के लिए ज़्यादा इन्वेस्टमेंट नहीं कर सकता, तो जी हाँ दोस्तों, ये बहुत ही कम पैसे से स्टार्ट होने वाला BUSINESS है। मात्र दस हज़ार पंद्रह हज़ार रुपये अगर आप लगा सकते हैं तो ये BUSINESS आप कर सकते हैं। और इसमें आप, मैं ये तो नहीं कहूँगा लाखों कमा सकते हैं, लेकिन हाँ ये सच भी है, आप अपनी मेहनत करके लाखों रुपए कमा सकते हैं। लेकिन हज़ारों की शुरुआत तो आपकी पहले महीने से ही हो जाएगी। आपको कुछ नहीं करना है, आपके लिए पूरा वर्ल्ड है सामान बेचने के लिए। आपको कोई एग्रीमेंट नहीं करना किसी के साथ कि वो आपको मशीनें देगा और आपसे ही माल लेगा, सामान लेगा और आपको बाद में नहीं लेगा। आपको सिंपली अपनी मशीन लगानी है, मशीन आपकी ख़राब नहीं होगी, सालों साल चलेगी। अगर आप आज काम कर रहे हैं अपने घर से, अपने छोटी मोटी किसी दुकान से या अपने ऑफिस से, और कल को लगता है आपका काम बढ़ गया है, आप किसी और जगह पे इसको शिफ्ट करना चाहते हैं, तो वो भी बहुत आसान है। मार्केट में रॉ मटेरियल लेने जाएंगे तो आज आपको कैश पे लेना पड़ेगा, लेकिन जैसे जैसे आप काम स्टार्ट करेंगे, आगे बढ़ाएंगे, आपको क्रेडिट यानी कि उधार भी मिलना शुरू हो जाएगा और उससे आपका BUSINESS आगे बढ़ने लगेगा। जी हाँ दोस्तों, फिर से बोल रहा हूँ, Business Idea 2024 मेरे साथ बने रहिए लास्ट तक। अगर आप नए हैं तो मेरा चैनल सब्सक्राइब करें, लाइक करें। अब मैं आपको बताने लगा हूं कि आप कैसे पैसे कमा सकते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले मैं आपको बताता हूं कि सबसे आसान BUSINESS, और जो अगर आप गूगल भी करेंगे तो चेक कर सकते हैं, जो बहुत तेज़ी से बढ़ रहा है BUSINESS, वो सिर्फ और सिर्फ t-shirt printing BUSINESS है। अगर आप t-shirt printing BUSINESS स्टार्ट करते हैं तो आपको बहुत ही छोटी इन्वेस्टमेंट चाहिए। आज की डेट में अगर आप गूगल पे सर्च करते हैं Business Idea या minimum business investment in business idea, तो आपको पाँच से दस लाख रुपए लगते हैं। और या फिर आपको ऐसा लगेगा, ऐसी चीज़ें मिलेंगी देखने के लिए जो आपको लगता है कि मैं नहीं कर सकता हूँ या हो सकता है कि मैं नहीं कर पाऊंगा। लेकिन t-shirt printing का BUSINESS ऐसा है जो हर कोई कर सकता है और इसकी growth year and year basis बहुत तेज़ी से बढ़ रही है। ये हमारे इंडिया में कस्टमाइज t-shirt printing का BUSINESS बहुत लेट आया है। अब्रॉड में ये बहुत सालों से चल रहा था और अभी भी बहुत तेज़ी से बढ़ रहा है। आज की डेट में हमारे पास बहुत सारे प्लेटफॉर्म हैं टी शर्ट सेल करने के लिए, लेकिन कस्टमाइज टी शर्ट अगर हम सेल करते हैं, कस्टमाइज टी शर्ट का मतलब ये है कि अगर हम प्रिंट करके देते हैं, वो प्रिंट चाहे हमारी मर्जी का हो या कस्टमर अगर मांगता है उसकी मर्जी का हो, उसका कंपनी का लोगो हो, ऑफिस का लोगो हो या उसके कोई ब्रांड का लोगो हो, वो प्रिंट करके, या कोई फोटोग्राफ हो, या कोई कस्टमर जिसको गिफ्ट करना है अपने किसी रिलेटिव को, उसने फ़ोटो लगवानी है, तो इस तरीके की जो t-shirts हैं वो भी मार्केट में आज की डेट में बहुत डिमांड में है और उनको हम सेल करना चाहते हैं तो बहुत आसानी से सेल होती हैं। तो दोस्तों, t-shirt printing BUSINESS में टोटल इन्वेस्टमेंट आपकी तकरीबन तीस हज़ार रुपये लगती है। मैं आपसे ये नहीं कहूँगा पाँच हज़ार रुपये लगाएं, दस हज़ार रुपये लगाएं और लाखों रुपये कमाएं। डेफिनेटली हम लोग यही सोचते हैं और होता भी है, अगर आप खाली प्रिंटिंग मशीन लेते हैं तो दस हज़ार रुपये में आ जाएगी, लेकिन उसके साथ आपको चाहिए कंप्यूटर। अगर आप अपने मोबाइल से, आज की डेट में सारे मोबाइल जो हैं उसके अंदर कैनवास कैनवा सॉफ्टवेयर लोड कर लोड करके, I am so sorry, उसमें आप जो है अपना डिज़ाइनिंग कर सकते हैं। आप गूगल से अच्छे अच्छे डिज़ाइंस देख के इंस्पायर हो सकते हैं और उनको प्रिंट कर सकते हैं। और अगर आपके सामने कोई कंपनी है जो अपना लोगो प्रिंट कराना चाहता है तो वो प्रिंट कर सकते हैं। उसके लिए आपको कंप्यूटर की ज़रूरत नहीं है, आप अपने मोबाइल से ही उसका प्रिंट दे सकते हैं। इसके अलावा अगर हम बात करते हैं, कोई फ्रेंड है, कोई रिलेटिव है, कोई कस्टमर है जो अपनी फ़ोटो प्रिंट कराना चाहता है या अपने किसी भांजे भतीजे को हैप्पी बर्थडे की कोई टी शर्ट देना चाहता है उसकी फ़ोटो के साथ में, तो वो भी आपको देगा। तो उसमें भी डिज़ाइनिंग कुछ नहीं करनी होती है, सिर्फ अपने मोबाइल में उसको प्रिंट करना होता है। तो अगर आप चाहें तो ऐसा भी कर सकते हैं, आपके घर में लैपटॉप है या डेस्कटॉप है या पुराना हो चाहे कैसा भी हो, इसके लिए कोई हाई कॉन्फ़िगरेशन का लैपटॉप या डेस्कटॉप नहीं चाहिए होता है, तो वो भी चल जाएगा। तो अगर वो है तो आपकी इन्वेस्टमेंट और कम हो जाती है, तब आपका काम जो है और कम पैसों में हो जाएगा। तो मैं आपको बताता हूँ कि किन किन चीज़ों में कितना पैसा लगता है और कितने रुपए का आपका रॉ मटेरियल आता है और प्रिंट होके क्या कॉस्ट पड़ती है और कितने पैसे आप कमा सकते हैं। तो बने रहिएगा मेरे साथ लास्ट तक, क्योंकि ये सारी चीज़ें जो मैं आपको बताने वाला हूँ वो आपके बहुत काम की हैं। बहुत सारे दोस्त आधा वीडियो छोड़ देते हैं कि हाँ हमने देख लिया, फिर मेरे को व्हाट्सअप पे या कमेंट्स में लिखने लगते हैं कि सर इसका क्या प्राइस होगा, ये कैसे होगा। तो दोस्तों पूरा वीडियो देखो, आपको हर चीज़ इसी वीडियो में मिलेगी। तो हम स्टार्ट करते हैं कि हमारी जो टी शर्ट प्रिंटिंग मशीन है, जिसको हम five in one five in one printing machine बोलते हैं, ये हमारी साढ़े दस ग्यारह हज़ार रुपये में आ जाती है। पाँच सौ रुपये का फ़र्क होता है ऑनलाइन ऑफलाइन में। शायद ऑफलाइन ऑनलाइन ख़रीदते हैं तो और ज़्यादा महंगी है, लेकिन ऑफलाइन में ख़रीदेंगे तो इससे ज़्यादा का फ़र्क नहीं होता है। तो अगर ये टी शर्ट प्रिंटिंग मशीन जो फाइव इन वन है आप ये बाय कर लेते हैं तो इसके साथ कुछ अटैचमेंट्स आती हैं। इसको फाइव इन वन इसीलिए बोला जाता है कि इसके साथ चार अटैचमेंट्स और होते और होती हैं। तो उसमें आप प्रिंट कर सकते हैं, मग प्रिंट कर सकते हैं। दोस्तों ये भी एक बड़ा BUSINESS है, इसका भी एक बहुत बड़ा मार्केट है। आप T shirt printing business start कर रहे हैं, आप मग प्रिंटिंग भी कर सकते हैं। इसके लिए आपको कोई अलग से अटैचमेंट या कोई अलग से मशीन खरीदने की ज़रूरत नहीं है। इसके अलावा आप प्रिंट कर सकते हैं, कैप प्रिंट कर सकते हैं। दोस्तों कैप का बहुत बड़ा मार्केट है, कैप बहुत बड़ा BUSINESS है। आप अगर देखेंगे north India sorry south India या इधर देखेंगे, बैजेस और कैप बहुत ज़्यादा चलते हैं। आपके लिए मार्केट पूरा ओपन मार्केट है। आप पूरे इंडिया में फ्लिपकार्ट, अमेज़ॉन, मिंत्रा, मीशो, इनके थ्रू तो अपने प्रोडक्ट बेच ही सकते हैं। इसके अलावा आप अपनी वेबसाइट या एडवर्टीजमेंट करके भी अपने प्रोडक्ट सेल कर सकते हैं और ये प्रोडक्ट आप कहीं पे भी सेल कर सकते हैं। तो आपको जब ऑल इंडिया से ऑर्डर आने लगते हैं या आपकी पहचान बन जाती है तो आपको डिफरेंट डिफरेंट टाइप के वो होते हैं। बारह महीने चलने वाला काम है ये, ऐसा नहीं होगा कि साल में तीन बार तीन महीने चलेगा और नौ महीने नहीं चलेगा। इसके अलावा इसमें प्लेट प्रिंट कर सकते हैं, टाइल प्रिंट कर सकते हैं, कुशन प्रिंट कर सकते हैं। कुशन गिफ्टिंग के लिए बहुत यूज़ होता है और इसमें मार्जिन भी बहुत अच्छा मिलता है। लैपटॉप बैग प्रिंट कर सकते हैं। मैंने अपनी पुरानी वीडियो में डाला था, लैपटॉप बैग बैग पे मैंने कस्टमर एक कंपनी का लोगो प्रिंट करके दिखाया था। तो आप लैपटॉप बैग प्रिंट कर सकते हैं।
दोस्तों टाइल प्रिंट कर सकते हैं, आईडी कार्ड प्रिंट कर सकते हैं। आईडी कार्ड प्रिंट करने के लिए आज की डेट में बहुत सारे मोड आ गए हैं। आप ड्रैगन शीट ले सकते हैं, किसी भी इंकजेट से प्रिंट कर सकते हैं। एप्सन का जो L eight zero five zero या और एक दो मॉडल हैं उसमें बाय डिफ़ॉल्ट ट्रे लगी होती है, वहाँ से प्रिंट कर सकते हैं। अगर वो दोनों ऑप्शन नहीं यूज़ करना चाहते हैं, जो आपके पास मशीन है उसी से प्रिंट करना चाहते हैं, तो हाँ दोस्तों इसमें भी ऑप्शन होता है आईडी कार्ड प्रिंट करने का, तो आप आईडी कार्ड प्रिंट कर सकते हैं। इसके अलावा अगर मैं बात करता हूँ, कोस्टर प्रिंट कर सकते हैं, टी शर्ट प्रिंट कर सकते हैं, हुडी प्रिंट कर सकते हैं, टोट बैग प्रिंट कर सकते हैं, कैनवस बैग प्रिंट कर सकते हैं, आप एमडीएफ पे प्रिंटिंग कर सकते हैं, आप एक्रेलिक पे प्रिंट कर सकते हैं, आप की चेन बना सकते हैं, चाहे वो एमडीएफ के हों चाहे आपके एक्रेलिक के हों, कोस्टर्स बना सकते हैं, गिफ्ट आइटम्स बना सकते हैं, किसी भी शेप में उसको कटिंग करा के उसके ऊपर प्रिंटिंग करें तो ये बहुत अच्छे आज की डेट में अगर आप देखेंगे गूगल पे तो 1200 से 1400 रुपये में आपके एक्रेलिक के डिज़ाइन बिक रहे हैं प्रिंट होके, जिसकी हमारी खुद की कॉस्ट जो है 300-400 रुपये से ज़्यादा नहीं पड़ती है। तो मैं वही बात करता हूँ कि अब हमारी कितना इन्वेस्टमेंट है और इसमें कितना मार्जिन है, हम मेहनत करके कितने पैसे कमा सकते हैं इसमें। तो दोस्तों मैंने जैसे आपको बताया कि साढ़े दस ग्यारह हज़ार रुपये की आपकी फाइव इन वन मशीन आ जाएगी, इसके अंदर सारी अटैचमेंट्स होती हैं। अगर आप पेपर जो होता है सब्लिमेशन पेपर, सब्लिमेशन टेप लेंगे तो चार सौ पाँच सौ रुपये में ये दोनों चीज़ें आ जाती हैं। इसके अलावा आपको चाहिए एक प्रिंटर चाहिए और एक कंप्यूटर लैपटॉप, अगर घर में आपके कोई भी कंप्यूटर लैपटॉप है तो आप उसको भी यूज़ कर सकते हैं। प्रिंटर आपको लेना है, प्रिंटर में कुछ नहीं करना है, एप्सन का L eight zero five zero ले लें या एप्सन का एल वन थ्री ज़ीरो ले लें। एप्सन का L one three zero four colour में आता है और वो सस्ता प्रिंटर है, तकरीबन साढ़े आठ नौ हज़ार रुपये में आपको प्रिंटर मिल जाएगा। उस प्रिंटर में सब्लिमेशन इंक डालें, कोई एफर्ट्स नहीं करने हैं, कोई चेंज नहीं करना है, कुछ नहीं करना, वो सब्लिमेशन रेडी है। आपने इंक डाली और उसके बाद उसमें प्रिंट दिया और उसके बाद आपको जो भी मग टी शर्ट प्रिंट करना है कर सकते हैं। उसमें कोई एफर्ट्स नहीं करने, कोई ट्रेनिंग नहीं लेनी है, तो किसी भी तरह की ट्रेनिंग की ज़रूरत नहीं है। आप उसमें सीधा प्रिंट निकालें और आप उसको प्रिंट कर सकते हैं मग टी शर्ट या जो भी आपका प्रोडक्ट है उसके ऊपर। अब अगर हम बात करते हैं कॉस्ट की, तो ए फोर साइज़ का अगर एक प्रिंट हम सब्लिमेशन प्रिंट निकालते हैं तो उसमें सारा खर्चा निकाल के ज़्यादा से ज़्यादा ज़्यादा से ज़्यादा उसकी कॉस्ट पंद्रह रुपये आती है। पंद्रह रुपये भी मैं आपको पेपर की कॉस्ट मिला के बोल रहा हूँ। अगर आप आ, अच्छा सब्लिमेशन पेपर लेते हैं तो वो चार रुपये से साढ़े चार रुपये पर शीट कॉस्ट करेगा ए फोर का, और प्रिंटिंग कॉस्ट लगाएं तो दस रुपये आ जाती है। तो पंद्रह रुपये में आपका एक ए फोर प्रिंट निकल जाता है। अगर आपको टी शर्ट पे ए फोर प्रिंटिंग करनी है तो वो कर सकते हैं। अगर आपको मग प्रिंट करना है तो एक शीट के अंदर तीन मग का डिज़ाइन प्रिंट निकल जाता है। उसके अलावा अगर हम बात करते हैं, अगर टी शर्ट पे लोगो प्रिंट करना है तो तकरीबन चार लोगो एक ए फोर शीट में निकल जाते हैं। तो उस हिसाब से अगर कॉस्ट चेक करेंगे तो पंद्रह रुपये की जगह अगर मग प्रिंट कर रहे हैं तो पाँच रुपये पर मग आपको प्रिंटिंग कॉस्ट आई। अगर आप मार्केट से चालीस रुपये का मग बाय करते हैं और पाँच रुपये में प्रिंटिंग कर लेते हैं तो फोर्टी फाइव रुपीज़ आपको जो है रनिंग कॉस्ट रहती है मशीन के अलावा। तो अगर आप मार्केट में उसको बेचने के लिए जाते हैं तो आपको दो सौ से ढाई सौ रुपये पर, पर मग मिलता है। कस्टमाइज मग है तो इसकी कॉस्ट इतनी होती है। अगर बल्क में जाएंगे आप, किसी को सौ मग चाहिए, दो सौ मग चाहिए, तो ये आप डेढ़ सौ रुपये में दे सकते हैं। तभी आपको जो है थ्री टाइम्स यानी कि थ्री हंड्रेड परसेंट मार्जिन होता है इसमें।
अगर हम बात करते हैं टी शर्ट प्रिंटिंग की तो सेम इसमें भी ऐसा ही होता है। अगर आप आप ए फोर का एक प्रिंट कर रहे हैं, चाहे वो फोटो है, चाहे लाइन ड्राइंग है, चाहे कुछ भी है, तो आपको पंद्रह रुपये कॉस्ट कर रहा है। अगर आपने एक सौ रुपये की टी शर्ट बाय की और पंद्रह रुपये प्रिंटिंग किया तो एक सौ पंद्रह रुपये में आपका एक टी शर्ट प्रिंट हो जाता है। अब आप उसको मार्केट में तीन सौ रुपये में, चार सौ रुपये में, छः सौ रुपये में आप सेल कर सकते हैं। डिज़ाइन अच्छा है या कस्टमाइज़ है, अगर कस्टमर की डिमांड के हिसाब से है तो उसके पैसे ज़्यादा मिलते हैं। आप अपने हिसाब से अगर कोई डिज़ाइन बना के उसको ऑनलाइन बेचने की कोशिश करते हैं तो उसमें आपको थोड़े से कम मिलेंगे। लेकिन अगर आपका डिज़ाइन बहुत पॉपुलर डिज़ाइन है जो कि ऑलरेडी मार्केट के अंदर सेल हो रहा है, उसी डिज़ाइन को आप सेल करते हैं तो उसमें आपको पर, पर टी शर्ट छः सौ से सात सौ रुपये मिल जाता है। तो इस तरीके से हम कैप की बात करते हैं। बीस रुपये की एक कैप बाय करेंगे और पाँच रुपये पाँच रुपये भी नहीं, कैप के ऊपर लोगो छोटा लगता है तो तकरीबन एक ए फोर शीट में आठ से दस लोगो निकल जाते हैं या जो भी प्रिंट करना है। तो उस हिसाब से देखेंगे तो डेढ़ रुपये दो रुपये आपका जो है पर प्रिंट निकलता है। तो अगर बीस रुपये की कैप है, दो रुपये प्रिंट है, तो बाईस रुपये में कह रहा हूँ चौबीस रुपये पच्चीस रुपये भी लगा लोगे तो भी आपकी दो सौ रुपये की आराम से कैप बिक जाती है। तो दो सौ रुपये में पर्सनलाइज कैप आप बेच सकते हैं या फिर आप कैप प्रिंट करके ऑनलाइन सेल कर सकते हैं। और आपकी खुद की कॉस्ट कितनी आती है, पच्चीस रुपये, तो आप मार्जिन खुद ही कैलकुलेट कर सकते हो। इसके अलावा अगर हम बात करते हैं टाइल की, आईडी कार्ड की या उसकी, तो हर प्रोडक्ट में ये कस्टमाइज BUSINESS है तो इसमें मार्जिन अच्छा है। इन्वेस्टमेंट की बात की तो मैंने आपको सारा इन्वेस्टमेंट भी बता दिया है। और अगर आपको कुछ भी पूछना है आप मेरे से कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं, मैं आपको रिप्लाई कर दूंगा। किसी भी प्रोडक्ट का प्राइस पूछना है आपको, या अगर आपको कोई नई चीज़ चीज़ समझ नहीं आई है या कुछ आपको ऐसा लगता है जो आपको समझना है या पूछना है तो आप मेरे से कमेंट बॉक्स में लिखें, मैं आपको इमीडिएट रिप्लाई करूंगा। और अगर आपको ज़्यादा ज़रूरत पड़ेगी तो मैं आपको वन टू वन फ़ोन पे भी आपको बता सकता हूँ। आप कोई भी इस इसमें से कोई भी BUSINESS स्टार्ट करें, मग प्रिंटिंग, टी शर्ट प्रिंटिंग या किसी भी तरीके का, तो मैं आपको पूरी सपोर्ट करूंगा। इसमें प्रिंटिंग से रिलेटेड या किसी भी तरीके की कोई भी हेल्प चाहिए होगी तो मैं अवेलेबल हूँ। बट मेरी रिक्वेस्ट यही है कि आप मॉर्निंग टेन टू इवनिंग एट में ही फ़ोन करें। लोग सुबह सात बजे छः बजे फ़ोन कर देते हैं, रात को दस बजे फ़ोन करते हैं, तो वो नॉन वर्किंग आवर्स होते हैं। मेरा भी आराम करने का या मेरा भी अपनी फैमिली के साथ टाइम देने का टाइम होता है। तो आप प्लीज़ मेरे को वर्किंग आवर्स में, वर्किंग डेज में ही, Monday to Friday morning ten to eight, इसी दौरान मैसेज या फ़ोन करें। उसके अलावा अगर आपको कोई क्वारी है आप मैसेज ड्रॉप कर दें, मेरे को जैसे ही टाइम मिलेगा मैं आपको रिप्लाई करूंगा। बट अगर इन द मीन टाइम दस से आठ के बीच की बात करते हैं तो आप मेरे को फ़ोन भी कर सकते हैं और अगर मैसेज कहेंगे तो मैं मैसेज भी कर सकते हैं। अब आपको मैं डिस्क्रिप्शन में वो वो चीज़ें लिख देता हूँ जो जो इसमें ज़रूरी होती हैं और उनकी कॉस्ट भी लिख देता हूँ। लाइक मशीन है फाइव इन वन, वो कितने की आती है, क्या क्या प्रिंट हो जाता है, वो प्रोडक्ट भी लिख देता हूँ। और आपको प्रोडक्ट क्या है, उसकी कॉस्ट क्या है, जो जो मुझे मालूम है अभी करंट रेट मैं वेंडर से पूछ के अभी लिख देता हूँ। फिर भी अगर कोई चीज़ ऐसी हो जो आपको पूछनी हो तो आप कमेंट बॉक्स में लिखेंगे तो मैं उसका रिप्लाई आपको कर दूंगा। तो दोस्तों अगर मेरा वीडियो आपको पसंद आया हो तो आप ज़रूर इसको लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। और अगर आपको लगता है किसी टॉपिक के ऊपर आपको वीडियो चाहिए या आपको लगता है कि कोई चीज़ आपको समझ नहीं आई है, आप समझना चाहते हैं, तो कमेंट में लिखेंगे तो मैं उसके ऊपर वीडियो भी बना दूंगा। मैं प्रिंटिंग कर रहा हूँ पिछले पंद्रह साल से, इसलिए मेरे को प्रिंटिंग की बहुत अच्छा एक्सपीरियंस है। इससे रिलेटेड अगर आपको कुछ भी मेरे से पूछना होगा तो मैं आपके लिए अवेलेबल हूँ। थैंक यू दोस्तों।